नमस्कार, मेरा नाम है सुमित सिंह मेहता, हाजिर हूं आपके सामने इलेक्ट्रोडायनेमिक्स से रिलेटेड एक और नया लेक्चर लेके। आज का हमारा है लेक्चर नंबर 51 और आज के इस लेक्चर में हम क्या करने वाले हैं, जो मल्टीपोल एक्सपेंशन हम हमारा चल रहा है उसी को क्या करेंगे आज हम कंटिन्यू करेंगे। और उसमें भी हम स्पेशली किन टॉपिक को कवर करेंगे, इन टॉपिक को कवर करेंगे। और टॉपिक का नाम क्या है हमारा, monopole term, monopole moment, dipole term and dipole moment. Okay, तो ये क्या रहने वाले हैं आज हमारे इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाले हैं। और इस टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं या फिर इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन आपके नेट में, जैम में या फिर GATE में या बोल सकते हैं आपके यूनिवर्सिटी के एग्जाम में पूछे जाते हैं। आपको क्या दिया जाएगा, एक चार्ज कॉन्फ़िगरेशन दे, दे दिया जाएगा और आपसे पूछा जाएगा कि इस चार्ज कॉन्फ़िगरेशन का Dipole moment कितना है, या पूछा जाएगा कि इस चार्ज कॉन्फ़िगरेशन का Monopole moment कितना है, या फिर dipole term क्या है, या फिर Monopole term क्या है। ऐसा आपको क्वेश्चन दिया जाएगा कि आपको एक रिंग दे दी जाएगी, इस रिंग का जो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन होगा वो लैम्डा होगा, बोल सकते हैं इसकी जो चार्ज डेंसिटी है वो कितनी है, लैम्डा है, या बोल सकते हैं आपको एक डिस्क दे दी जाएगी इस तरीके से और बोला जाएगा इसकी जो चार्ज डेंसिटी है वो सिग्मा है, या आपको एक क्या दिया जाएगा, एक स्फीयर दे दिया जाएगा और आपसे पूछे बोला जाएगा कि इसकी चार्ज डेंसिटी कितनी है, रो है। तो आपके आपको इसके लिए, इसके लिए, इसके लिए ये तीनों या चारों चीज क्या करने को बोलेगा, वो फाइंड करने का बोलेगा। वैसे तो अगर कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, अगर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में सॉरी एग्जाम है तो उस पर आपको किसी एक को निकालने को बोलेगा और यूनिवर्सिटी के एग्जाम में आपको ये चारों फाइंड करने के लिए बोल सकता है। तो आप समझ ही गए होंगे कि ये टॉपिक क्या होने वाला है, कितना महत्वपूर्ण होने वाला है। ठीक है, तो फटाफट बिना कोई देर किए हुए एक पूरे जोश और उल्लास के साथ क्या करो, कॉपी पेन निकालो और हिंट डालो क्या, monopole term, monopole moment, dipole term and dipole moment. Okay, और इस टॉपिक को स्टार्ट करने के लिए हमारे हमारी जो पुरानी यादें हैं वो ताज़ा होनी चाहिए। यहाँ बोल सकते हैं जो पिछला लेक्चर हमने पढ़ा हुआ है ना, लास्ट में एक बड़ी लंबी सी इक्वेशन निकल के आई थी किसके लिए, पोटेंशियल we के लिए। क्या निकल के आया था, V equal to, सबसे पहला टर्म कौन सा था हमारे पास, पोटेंशियल फॉर मोनोपोल, फिर क्या था पोटेंशियल फॉर डायपोल, फिर क्या था potential for quadrupole and so on. ऐसे कुछ निकल के आया था यहाँ पर potential due to any localised charge distribution. तो उसी को क्या करेंगे आज हम यहाँ पर कंटिन्यू करेंगे। तो यहाँ पर लिख के चलो, सिंस we know, ऐसे लिख के चलते हैं, since since we know we know जो we are होता है, we are कहने का मतलब ये कुछ मैं अगर बताना चाहूँ इस तरीके से कि अगर ये क्या है मेरा एक X Y Z coordinate system है, तो this one is my X axis, this one is my Y axis and this one is my Z axis and this is our origin O. और ये क्या है मेरे पास कोई एक इस तरीके से चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है जिसकी चार्ज डेंसिटी कितनी है, रो है। और इस चार्ज डेंसिटी के कारण मुझे इस पॉइंट पर, माना ये पॉइंट क्या है बहुत दूर है, कोई पॉइंट P है, इस पॉइंट P पर मुझे क्या करना है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल फाइंड करना है। और इस पॉइंट P का जो पोजीशन वेक्टर है वो कितना है, अज्यूम कर लिया हमने, आर अज्यूम कर लिया। तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले एक छोटे से चार्ज एलिमेंट के कारण electric field sorry electric potential find करना पड़ेगा। फिर उसे हम क्या कर देंगे, इंटीग्रेट कर देंगे, तो कुछ इस तरीके से होगा। Let us say this thing is d tau, ये क्या है मेरे पास डी टाउ है, और जिसका पोजीशन वेक्टर कितना है यहाँ से, let us say this position vector is R prime vector, ये कितना है मेरे पास आर प्राइम वेक्टर है। ठीक है, कितना है आर प्राइम वेक्टर। तो सारे के सारे कहाँ होंगे, प्राइम कोऑर्डिनेट में होंगे। तो ये कितना आ जाएगा मेरे पास यहाँ पर आर वेक्टर प्राइम आ जाएगा। और मान लिया ये जो मेरे पास सेपरेशन वेक्टर है यहाँ से यहाँ तक, let us say this separation vector is curly r, ये सेपरेशन वेक्टर कितना है हमारा कर्ली आर है। और यहाँ पर मेरे पास आर प्राइम और आर के बीच का जो एंगल है, let us say this angle is alpha, ठीक है। ये डायग्राम हमने पिछले लेक्चर में क्या किया था, डिस्कस किया हुआ था। <coughs> सॉरी, अब इस पॉइंट, पॉइंट पी पर इसके कारण, इस पूरे चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के कारण जो पोटेंशियल हमारा निकल के आया था, कुछ ऐसा निकल के आया था कि V at R is equal to कितना था हमारे पास, अगर मैं इन जनरल लिखूं तो इन जनरल कुछ ऐसा लिखा था कि one over four pi epsilon naught, फिर यहां पर क्या था इस तरीके से summation, uh, one over small R की power n plus one and n is from zero to infinity, और फिर क्या था यहाँ पर इंटीग्रेशन, और इसके अंदर था मेरे पास आर प्राइम की पावर कितना था एन था, फिर यहाँ पर था मेरे पास कितना आर प्राइम की पावर एन, और यहाँ पर क्या था P n cos alpha, P n cos alpha, फिर उसके बाद था हमारे पास क्या रो आर प्राइम वेक्टर और इंटू कितना आ जाएगा यहाँ पर डी टाउ वेक्टर, ठीक है। कुछ ऐसा था मेरे पास, ओके। एक, एक दो बार लिखोगे तो आप क्या हो जाएगा, याद हो जाएगा, ठीक है। आपको जन्म भर थोड़ा याद करना है, आपको इसे सिर्फ एग्जाम से दो दिन पहले याद करना है, ठीक है। जन्म भर कौन पूछ रहा है, आपका बेटा थोड़ा थोड़ा पूछेगा आपसे कि पापा आपको ये आता है नहीं आता है, नहीं तो आप मूर्ख हो, ठीक है, ओके। ये ऐसे याद नहीं करना है कि जन्म घुट्टी होगी मतलब याद ही करना है आपको, इसे एग्जाम से एक दिन पहले क्या कर लो, इसको याद कर लो, इतना तो चाहिए हमको, ठीक, क्लियर है बात, ओके। तो ये हो गया हमारे पास क्या, वी आर हो गया ना। अब यहाँ पर एन की वैल्यू कितनी है, जीरो टू इन्फिनिटी है। अगर मैं एन की जगह one two sorry zero one two three रखूं तो यहाँ पर एक सीरीज निकल के आएगी। देखो क्या सीरीज निकल के आएगी यहाँ पर, तो V R is equal to क्या आ जाएगा मेरे पास one over four pi epsilon naught, इस जगह जीरो पुट करोगे तो कितना आ जाएगा ये वन बाई आर आ जाएगा, और इंटीग्रेशन ये जीरो सॉरी वन हो जाएगा, और ये भी कितना हो जाएगा P zero cos alpha, P zero cos alpha कितना होता है वन होता है, दिस इज लेजेंडरी पॉलिनोमियल। हाँ, ये हमने पढ़ा हुआ पिछले लेक्चर में कि पी जीरो कॉस अल्फा कितना होता है वन होता है, तो बचेगा मेरे पास सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर कितना P sorry rho R prime और इंटू कितना बच जाएगा डी टाउ प्राइम बच जाएगा। फिर क्या आ जाएगा मेरे पास यहाँ पर प्लस साइन आएगा बिकॉज समेशन है ये, फिर क्या है मेरे पास one over four pi epsilon naught, N की जगह वन पुट कर रखा है तो कितना आ गया ये आर स्क्वायर आ गया, फिर इंटीग्रेशन के अंदर कितना आ जाएगा ये आर प्राइम की पावर वन आ जाएगा, या फिर सिंपल आर प्राइम आ जाएगा, और फिर यहाँ पर कितना आ जाएगा P one cos alpha, P one cos alpha किसके बराबर होता है मेरे पास सिंपल कॉस अल्फा के बराबर होता है, तो कितना आ जाएगा कॉस अल्फा आ जाएगा, और ये आ जाएगा मेरे पास कितना रो आर प्राइम और इंटू कितना आ जाएगा डी टाउ प्राइम आ गया प्लस एंड सोन ऐसे कुछ। फिर क्या करेंगे एन की जगह टू पुट करेंगे, फिर एन की जगह थ्री पुट करेंगे, फिर एन की जगह फोर पुट करेंगे, तो यहाँ पर एक क्या निकल के आएगी, एक सीरीज निकल के आएगी। और इस सीरीज में ये जो पहला टर्म है, ये वाला टर्म, इसे हम क्या बोलते हैं, पोटेंशियल ड्यू टू मोनोपोल बोलते हैं। ये जो टर्म है यहाँ पर ये वाला, this is potential due to monopole, ये चीज क्या है मेरा यहां से यहां तक, this is potential due to monopole, और इसी को हम क्या बोलते हैं, मोनोपोल टर्म बोलते हैं। जो ये पोटेंशियल ड्यू टू मोनोपोल है ना, इसी को हम क्या बोलते हैं, मोनोपोल टर्म बोलते हैं। ये क्या है मेरे पास एक्चुअल में, potential due to monopole, due to monopole, Monopole, और इसी का नाम क्या है, Monopole moment है। यही चीज क्या है मेरे पास, Monopole moment है। समझ में आई Monopole moment क्या होता है, monopole moment, sorry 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 monopole term है। क्या है ये, Monopole term है। क्लियर है इतनी बात, ओके ना। अब ये जो मेरे पास जो सेकंड टर्म है इसे हम क्या बोलते हैं, पोटेंशियल ड्यू टू डायपोल बोलते हैं। ये जो टर्म है यहां से यहां तक, this is potential due to dipole. तो ये चीज क्या है मेरे पास, ये है मेरा क्या, potential, potential due to dipole है। क्या है ये, पोटेंशियल ड्यू टू डायपोल। और ये जो चीज है पूरी, इस पूरे को क्या बोलते हैं हम, dipole term भी बोलते हैं। जो पूरा चीज है इसको क्या बोलते हैं, dipole term बोलते हैं। क्या बोलते हैं, dipole term. अगर आपसे कभी क्वेश्चन में पूछ रहा है कि dipole term फाइंड करो, एक्चुअल में वो क्या फाइंड करने को बोल रहा है, ये चीज निकालने को बोल रहा है। अगर वो बोल रहा है क्या Monopole term फाइंड करो, तो वो ये चीज निकालने को बोल रहा है, यानी पोटेंशियल ड्यू टू मोनोपोल निकालने को बोल रहा है। और जब dipole term फाइंड करने को बोल रहा है तो हम क्या बोलेंगे, potential due to dipole at very large distance क्या करने को बोल रहा है, फाइंड करने को बोल रहा है। इतनी बात समझ में आई आपको, ओके। समझ में आया कि Monopole term और dipole term क्या होता है। और ये जो इंटीग्रेशन के अंदर है ना, कौन सा वाला, ये चीज जो यहां पर इंटीग्रेशन के अंदर है और यहां पर जो इंटीग्रेशन के अंदर है, इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं क्या, Monopole moment. और इसे हम क्या बोलते हैं, इंटीग्रेशन के अंदर या फिर इंटीग्रेशन को सॉल्व करने के बाद जो चीज आएगी उसे हम क्या बोलते हैं, यहां पर dipole moment बोलते हैं। और यहां पर क्या बोलते हैं उसको हम Monopole moment बोलते हैं। इतनी बात समझ में आ गई आपको कि dipole term क्या है, Monopole term क्या है, <coughs> सॉरी dipole moment क्या है और डायपोल सॉरी Monopole moment क्या है और dipole moment क्या है। ओके, तो एक बार इनको सिस्टमेटिक लिख दें, एक हेडिंग बना के। तो इतना लिख दिया आपने, इतना लिख दिया है, तो अब यहाँ पे हेडिंग डालो क्या, Monopole term. हेडिंग डालो क्या, Monopole term. हेडिंग क्या डालेंगे अब हम, Monopole term, monopole term heading डाली। तो ये क्या होगा, potential due to monopole, potential due to, potential due to monopole, potential due to monopole and that is, ये कितना है मेरे पास, this is V monopole, V monopole is equal to one over four pi epsilon naught into one by R integration and this is rho R prime, rho R prime vector और इंटू कितना आ गया ये डी टाउ प्राइम आ गया। तो this is my monopole term. अगर मैं बात करूं किसकी, Monopole moment की बात करूं तो वो कितना हो जाएगा, देखो अगर मैं बात करूं किसकी, monopole moment, monopole moment, monopole moment की बात करूंगा तो Monopole moment क्या होता है, तो जो ये इंटीग्रेशन के अंदर है, तो monopole moment is this thing जो मेरे पास इंटीग्रेशन के अंदर है, and that is monopole moment is, तो इक्वल करके लिखो यहाँ पे ऐसे लिखो, that is integration, this is rho R prime vector into d tau. अब अगर मुझे बताओ इस इंटीग्रेशन को सॉल्व करने के बाद कितना आंसर आएगा, ये क्या है मेरे पास चार्ज डेंसिटी है और ये क्या है मेरे पास डी टाउ है, और फिर क्या कर रखा है हमने उसका इंटीग्रेशन कर रखा है, यानी this thing is total charge, ये किसके बराबर है, टोटल चार्ज के बराबर है, यानी जो उस पूरे कॉन्फ़िगरेशन का जो टोटल चार्ज है उसी को हम क्या बोलते हैं, Monopole moment बोलते हैं। तो this thing is monopole moment and this is equal to total charge. ये किसके बराबर होता है मेरे पास, total charge of system, ऑफ सिस्टम ऐसा बोल सकते हो। ओके, तो इसको क्यू से लिख दूं मैं, तो यहां से मेरे पास Q equal to, Q equal to का मतलब, Q का मतलब Monopole moment की बात हो रही है, ठीक है। तो Monopole moment इक्वल टू कितना आ गया मेरे पास, this is rho R prime और इंटू कितना आ गया, डी टाउ प्राइम आ गया। तो समझ में आई बात। तो ये बात होगी इसकी हमारी monopole moment and monopole term. अब बात करते हैं किसकी, dipole moment and dipole term की बात करते हैं। तो हिंट डालो क्या यहाँ पर dipole term, हेडिंग क्या हो जाएगी हमारी, dipole term, dipole term. Okay, क्या होता है dipole term, potential due to dipole. Dipole term क्या होता है, potential due to dipole, potential due to dipole. तो यानी क्या है, V dipole, V dipole is equal to क्या होता है, one over four pi epsilon naught into one by R square, और ये मेरे पास कितना आ गया आर प्राइम, एंड फिर इंटू कितना आ जाएगा cos alpha, R prime into cos alpha, और ये कितना आ जाएगा मेरे पास rho R prime into rho R prime into कितना आ जाएगा ये डी टाउ प्राइम आ जाएगा। तो this is my V potential, sorry V dipole, dipole का पोटेंशियल कितना है मेरे पास, इतना है। अब देखो इसको थोड़ा मॉडिफाई कर सकते हैं, देखो कैसे मॉडिफाई कर सकते हैं। इस डायग्राम में आओ, इस डायग्राम में अगर मैं ये बोलूं कि this is a direction R cap direction, तो इस डायरेक्शन यूनिट वेक्टर कितना अज्यूम कर लिया हमने, आर कैप बोल दिया। ऐसा बोल सकता नहीं बोल सकता कि इस डायरेक्शन में यानी आर वेक्टर की डायरेक्शन में जो मेरे पास यूनिट वेक्टर है वो क्या है मेरे पास, आर कैप है, और आर कैप और आर प्राइम वेक्टर के बीच, ध्यान सुनना बात को, आर कैप और आर प्राइम वेक्टर के बीच का एंगल कितना है, अल्फा है। तो अगर मैं यहां से ये फाइंड करूं कि R cap dot R prime vector find करूं, then this will be equal to magnitude of R cap और इंटू कितना हो जाएगा ये magnitude of R prime vector और इंटू कितना हो जाएगा ये कॉस अल्फा हो जाएगा। होगा नहीं होगा? आंसर है हाँ जी होगा। तो यहां से मेरे पास आर कैप डॉट ये आ गया मेरे पास कितना R prime vector, this is equal to इसका मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा वन हो जाएगा, और आर प्राइम वेक्टर का मैग्नीट्यूड कितना हो जाएगा सिंपल आर प्राइम हो जाएगा, और इंटू कितना आ जाएगा ये कॉस अल्फा आ जाएगा। इसका मतलब R prime cos alpha is equal to क्या है मेरे पास, R vector sorry R cap dot R prime vector है। तो इसकी जगह मैं ये पुट कर सकता हूं यहां पर, हाँ जी पुट कर सकता हूं, तो पुट कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहां से मेरे पास V dipole is equal to one over कितना आ गया ये four pi epsilon naught into one by R square and this will be equal to R cap dot this is R prime vector और इंटू कितना आ गया ये रो आर प्राइम इंटू कितना आ गया डी टाउ प्राइम आ गया। आया नहीं आया? आंसर है हाँ जी आया ना। अब मुझे यहाँ पर एक क्वेश्चन, हाँ, ये बताओ, एक क्वेश्चन है आपके लिए। क्वेश्चन कुछ ऐसा है, ये क्या है मेरे पास R cap vector, sorry R cap है, आर कैप यानी unit vector in the direction of R, यानी आर डायरेक्शन में यूनिट वेक्टर हो क्या है मेरे पास आर कैप है। क्या इस आर कैप को मैं इस इंटीग्रेशन साइन से बाहर ले सकता हूं? वैसे हम सोचें या बोलें Since our previous experience we can say that we can't take out r cap vector outside this integration because this is a function of itself, phi and theta. एक किसका फंक्शन होता है? फाई और थीटा का फंक्शन होता है। कौन? आर कैप। हमने पढ़ा ना वेक्टर एनालिसिस में कि इसको हम इंटीग्रेशन से बाहर नहीं ले सकते बिकॉज ही इज पनौती, पनौती है ये। griffith ने इसको क्या बोला है? एक सांप बोला है ना, जहरीला सांप बोला है, ठीक है, क्योंकि ये बनी बनाई कैलकुलेशन में क्या कर देता है? गड़बड़ा देता है, बहुत खतरनाक चीज है ये। तो इसको हम इससे बाहर नहीं ले सकते। क्या करना पड़ता है हमको? इससे पहले इसको आई जे के के टर्म में लिखना पड़ता है, फिर हम इसको बाहर ले सकते हैं। लेकिन इस केस में ध्यान से देखो, ये क्या है मेरे पास? आर कैप है। क्या है ये? आर कैप है। लेकिन इंटीग्रेशन किस कोऑर्डिनेट सिस्टम में है? प्राइम कोऑर्डिनेट सिस्टम में। ध्यान से देखना बात को, इंटीग्रेशन किसके रिस्पेक्ट में है? प्राइम कोऑर्डिनेट के रिस्पेक्ट में है। लेकिन ये जो मेरे पास आर कैप है ये किसमें है? अनप्राइम में है, यानी उस कोऑर्डिनेट, वो कोऑर्डिनेट सिस्टम में है आर कैप है ये, जहां पर प्राइम नहीं लगा रखा है। ये इसके लिए है, इंटीग्रेशन आर प्राइम में देख रहे हैं हम, लेकिन ये किसमें है? यूनिट वेक्टर इस डायरेक्शन में, यानी आर डायरेक्शन में है। तो इसके लिए तो इस इंटीग्रेशन का तो कांस्टेंट ही होना है, हुआ नहीं हुआ कांस्टेंट? हाँ जी, आंसर है हाँ हुआ। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं? यहाँ पर बाहर लिख सकते हैं, यहाँ पर बाहर लिख सकते हैं। ध्यान देने वाली बात है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि यहाँ पर हम इस आर कैप को क्या कर सकते हैं? बाहर लिख सकते हैं। तो यहाँ से मेरे पास वी डायपोल कितना आ गया मेरे पास? One over four pi epsilon naught one by r square, और ये कितना है मेरे पास? आर कैप आया। फिर डॉट, डॉट तो है ही, यानी स्केलर प्रोडक्ट, और ये कितना है मेरे पास? देखो आर प्राइम वेक्टर है, ध्यान देना आर प्राइम वेक्टर, और इंटू कितना आ गया ये रो आर, और इंटू कितना आ गया डी टाउ प्राइम आ गया। तो now this is our potential, ये चीज क्या निकल गया हमारा पोटेंशियल निकल गया, या बोल सकते हैं dipole term निकल के आ गया। अब dipole moment क्या है? तो this thing which is inside integration और the term which come after solving this integration, this is known as dipole moment. इसे क्या बोलते हैं हम? Dipole moment बोलते हैं। इसे मिटाऊं तो dipole moment क्या हो जाएगा मेरे पास यहां पर देखो, now dipole moment, now dipole moment, dipole moment, अगर dipole moment की बात करूं तो dipole moment है this thing and dipole moment is represented by P. किससे रिप्रेजेंट करते हैं उसको? पी वेक्टर से रिप्रेजेंट करते हैं। तो पी वेक्टर इक्वल टू कितना आ जाएगा मेरे पास? This is integration r prime vector और इंटू कितना आ गया ये रो आर प्राइम वेक्टर और इंटू कितना आ जाएगा ये डी टाउ प्राइम आ गया। तो ये क्या निकल गया हमारा dipole moment due to any charge configuration having charge density rho prime, ठीक है, या charge density rho. Okay, clear है बात। तो ये फॉर्मूला क्या करना है आपको, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला याद रखना है, और ये फॉर्मूला भी क्या करना है आपको याद रखना है। इससे अच्छा आप एक काम करो, यहां पर इसके जो आप पी वेक्टर पुट कर सकते हो तो याद करने में और आसानी हो जाएगी। तो यहां से मेरे पास v dipole is equal to कितना निकल के आ गया, one over four pi epsilon naught and this one is one by r square, और ये कितना आ गया मेरे पास r cap dot P vector निकल गया। कितना निकल के आया, R cap dot P vector निकला। And this is very very important formula and you have to remember it, very very important formula. ऐसे यहाँ पे स्टार लगा दो, दो स्टार लगा दो, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है पोटेंशियल ड्यू टू डायपोल के लिए। ओके, अगर मैं ऐसा अज्यूम करूं कि डायपोल और इस आर कैप के बीच का एंगल कितना है, थीटा है, या ऐसे बोल दो कि मेरा डायपोल ऐसे रखा हुआ है, दिस इज माई डायपोल, ये डायपोल मैंने ऐसे रख दिया और ये कुछ ऐसे है, और ये जो एंगल है यहाँ से यहाँ तक ये कितना है, थीटा है, ऐसा बोल सकता हूं मैं, ठीक है। डायपोल अलोंग जेड एक्सिस रख दिया मैंने और एंगल, इन दोनों के बीच का एंगल कितना है, थीटा है। देखो तब क्या हो जाएगा, यानी अगर इन दोनों के बीच का एंगल थीटा है तो if, uh, theta is angle between, angle between R prime and P, sorry, uh, R cap and P, P यानी Dipole moment, तो Dipole moment और आर कैप के बीच का एंगल अगर थीटा हो तो इसका मतलब जो वी डायपोल हो जाएगा मेरा वो कितना हो जाएगा, this will be equal to one over four pi epsilon naught और one by R square and this will be equal to P cos theta. कितना आ जाएगा ये, पी कॉस थीटा आ जाएगा। कितना आ गया ये, P cos theta, and this is our answer. Okay, अगर आपको याद है जब हमने dipole moment due to a, sorry हाँ, पोटेंशियल ड्यू टू डायपोल निकाला था, वो भी तो इतना ही आया था। सेकंड सॉरी फर्स्ट लेक्चर में हमने ऐसा कुछ फाइंड किया था, वो इतना ही आया था, ठीक है। और उसके लिए जनरल फॉर्मूला हो जाएगा ये, वो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। क्लियर है इतनी बात? ओके ना। अब देखो, अब यहां पर एक बात और आती है कि ये तो कब है फॉर्मूला, ये फॉर्मूला कब है Dipole moment का, when we have a continuous charge distribution, क्योंकि रो दे रखा है ना, चार्ज डेंसिटी दे रखी है। चार्ज डेंसिटी किसके लिए दी होती है, एक कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के लिए दी होती है। लेकिन अगर मेरे पास क्या हो, जो हमारा चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है वो कैसा हो, डिस्क्रीट हो, यानी अलग अलग हो, या बोल सकते हैं मेरे पास कलेक्शन ऑफ पॉइंट चार्ज हो, तब किस तरीके से मैं Dipole moment क्या करूंगा, फाइंड करूंगा। हमारा नेक्स्ट टास्क क्या है वो सीखना है। तो नेक्स्ट हेडिंग डालो यहां पर, potential due to collection of point charge. Heading क्या है हमारी next, potential due to collection of point charge, potential due to, potential due to collection of point charge, collection of point charge. देखो क्या होता है, अगर मैं बोलूं कि मेरे पास यहाँ पर एक X Y Z coordinate system है, क्योंकि हमको उस पॉइंट, जो पॉइंट चार्ज है उनके लोकेशन भी चाहिए, तो this is X Y and Z. और मान लिया एक चार्ज यहाँ पर कोई क्यू वन रखा हुआ है, एक चार्ज यहाँ कोई क्यू टू रखा हुआ है, एक चार्ज यहाँ कोई क्यू थ्री रखा हुआ है और एक चार्ज यहाँ कोई क्यू फोर रखा हुआ है, ठीक है। ये चार चार्ज का क्या है मेरे पास, पॉइंट चार्ज का कलेक्शन है, और इनका जो पोजीशन वेक्टर है, मान लिया इसका पोजीशन वेक्टर कितना है मेरे पास, this is R one vector है, और इसका पोजीशन वेक्टर क्या बोल दिया हमने, this one is R two vector, और इसका मैंने क्या बोल दिया, let us say this is R three vector, और ये जो मेरे पास है इसका, इसका मैंने कितना बोल दिया, this is R four vector, ठीक है। ये क्या है, इन सब के रिस्पेक्टिवली पोजीशन वेक्टर हैं। तब इस सिस्टम का जो Dipole moment होगा उसको हम ऐसे डिफाइन करते हैं, then dipole moment is defined as, यहाँ Dipole moment लिखा कलेक्शन ऑफ पोटेंशियल, पहले Dipole moment डिफाइन करते हैं, ठीक है। पहले क्या, क्या डिफाइन करो, पोटेंशियल, क्या लिख रहा हूँ ये, Dipole moment लिखो यार, Dipole moment, ओके। पोटेंशियल तो हमने पहले डिफाइन कर रखे हैं, क्या दिमाग हो रहा है मेरा। Dipole moment, तो पी वेक्टर इक्वल टू होता है हमारे पास क्या, P vector equal to summation of, summation of Q I, या फिर पहले ऐसे लिखो समेशन, यहाँ बोल सकते हैं Q I R I Q one R one vector, फिर plus Q two R two vector, फिर plus Q three R three vector, फिर प्लस क्यू फोर, और यहाँ पर क्या आता है आर फोर वेक्टर, ओके। तो इस तरीके से क्या करते हैं हम यहाँ पर Dipole moment को डिफाइन करते हैं, जब हमारे पास क्या दिया होता है, कलेक्शन ऑफ पॉइंट चार्ज दिया होता है। इसी को मैं ऐसे शॉर्ट फॉर्म में ऐसे लिख सकता हूं कि this P vector is equal to summation of Q I into R I vector, और यहाँ पर जो आई है वो कहाँ से कहाँ है मेरा, वन से लेकर फोर तक है। अगर मैं जनरल बात करूं तो इन जनरल जो मेरे पास पी वेक्टर हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, देखो summation of Q I and this one is R I vector and this I is from one से लेकर कहां तक, एन तक, ठीक है। तो आई कहां से कहां आ जाएगा मेरे पास, वन से लेकर एन तक आ जाएगा। अगर एन की जगह फोर है यानी एन इक्वल टू फोर है, यानी टोटल नंबर ऑफ जो पॉइंट चार्ज है वो चार है, तो ये आ जाएगा। वो डिपेंड करेगा कि हमारे पास कितने पॉइंट चार्ज है, उसके अनुसार एन की वैल्यू क्या हो जाएगी हमारी, चेंज हो जाएगी। समझ में आई बात। तो कलेक्शन ऑफ पॉइंट चार्ज के लिए Dipole moment हम इस तरीके से क्या करेंगे, फाइंड करेंगे। अगर मैं इसी कलेक्शन के लिए Monopole moment फाइंड करने को बोलूं तो कितना हो जाएगा, देखो अगर मैं इसी के लिए क्या फाइंड करने को बोलूं, Monopole moment, Monopole moment, तो Monopole moment क्या होता है, टोटल चार्ज। Monopole moment क्या होता है, total charge. Total charge Q equal to कितना हो जाएगा फिर यहाँ पर, Q one plus Q two plus Q three plus Q four हो जाएगा, ठीक है। और इन जनरल क्या हो जाएगा, देखो Q equal to summation I और ये कितना आ जाएगा क्यू आई, ठीक है। तो इन जनरल फॉर्मूला क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, और इस स्पेसिफिक केस के लिए आंसर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा, ठीक है। अगर Monopole moment की बात करने को कर रहा है जब कभी भी, तो उसका मतलब वो क्या फाइंड करने को बोल रहा है, उस सिस्टम का टोटल चार्ज कितना होगा ये फाइंड करने को बोल रहा है। क्लियर है इतनी बात, ओके। अब देखो <clears throat> एक क्वेश्चन देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो इसे मिटाऊं मैं, इधर मिटाते हैं। देखो एक बड़ा सस्ता सा क्वेश्चन करते हैं जो आपने क्लास ट्वेल्थ में पढ़ा हुआ है। एक दो चार्ज दिए हुए हैं और दो चार्जों के बीच का जो सेपरेशन है अज्यूम कर लो कितना है, डी है। <clears throat> ऐसा करके क्वेश्चन लिखो। क्वेश्चन नंबर वन है, एक चार्ज ये है मेरे पास पॉइंट चार्ज और एक पॉइंट चार्ज ये है, ये कितना है माइनस क्यू है और ये कितना है प्लस क्यू है। ये अलोंग एक्स एक्सेस रखे हुए हैं, किसके अलोंग रखे हुए हैं, एक्स एक्सेस के अलोंग रखे हुए हैं। और ये क्या है मेरा ओरिजिन है। ये ओरिजिन कहने का मतलब क्या हुआ कि this is my Y axis, ये क्या है मेरा वाई एक्सेस है, यानी यहाँ पर एक्स इक्वल टू कितना है, जीरो है। और ये जो मेरे पास सेपरेशन है यहाँ से यहाँ तक, let us say this separation is D, ठीक है, यानी माइनस क्यू से प्लस क्यू के बीच का सेपरेशन कितना है हमारा, डी है। तो मुझे क्या करना है, सबसे पहले पहला काम क्या करना है मेरे को, Monopole term निकालना है या Monopole moment निकालना है। Monopole मोमेंट फाइंड करना है, ठीक है, Monopole moment. दूसरा मुझे क्या फाइंड करना है, Monopole term फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है, Monopole term. तीसरा मुझे क्या फाइंड करना है, Dipole moment फाइंड करना है। क्या कर, क्या फाइंड करना है, Dipole moment फाइंड करना है। और चौथा मुझे क्या फाइंड करना है, dipole term फाइंड करना है, ठीक है। करोगे फाइंड, एक बार करने की कोशिश करो, मैं तब तक पानी पी लेता हूँ। <coughs> सॉरी, हुआ कुछ मूव हुए, आए को मूव मूव किया थोड़ा सा, कुछ आइडिया घुसा कैसे फाइंड करो करके। ओके, ये किया है आपने क्वेश्चन, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। देखो अब एक चीज क्वेश्चन ये आता है कि हमको Monopole term और Monopole moment कहां पर फाइंड करना है, तो लिख लो यहाँ पर, जो Monopole term फाइंड करना है वो कहां फाइंड करना है, ए कॉमा जीरो कॉमा जीरो पर फाइंड करना है। उस तरीके से जो मेरे सॉरी dipole term कहाँ फाइंड करना है, ए कॉमा जीरो कॉमा जीरो पर, और जो Monopole term है वो भी कहाँ फाइंड करना है, ए कॉमा जीरो कॉमा जीरो पर, ठीक है। अब देखो कैसे फाइंड करोगे, सिंपल सा, अगर मैं किसकी बात करूं, पहले वाले की बात करूं, यानी Monopole moment की बात हो रही है, तो Monopole moment का मत, कहने का मतलब total charge, total charge Q equal to कितना हो जाएगा, Q one plus Q two, Q one कितना है मेरे पास, माइनस क्यू है, क्यू टू कितना है मेरे पास, प्लस क्यू है, this is equal to zero. तो Monopole moment कितना आ गया, जीरो आ गया। अगर Monopole moment जीरो है तो मेरे पास Monopole term यानी पोटेंशियल ड्यू टू मोनोपोल वो भी कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और तीसरी चीज क्या है मेरे पास यहाँ पर, Dipole moment. तो dipole moment P vector is equal to क्या हो जाएगा, देखो this will be equal to summation I equal to one से लेकर टू, क्योंकि दो ही है, <clears throat> और यहाँ पर कितना आ जाएगा, क्यू आई इंटू कितना आ जाएगा, आर आई वेक्टर आ जाएगा। तो this is equal to Q I, यानी ये कितना है मेरे पास, माइनस का वन क्यू है, कितना है माइनस क्यू, और यहाँ से सेपरेशन कितना है यहाँ से यहाँ तक, तो this is equal to minus का d by two x cap है या नहीं है बताओ, ये कितना है माइनस का d by two x cap, because minus direction में है, तो कितना आ जाएगा देखो यहाँ पर माइनस का d by two x cap, R vector की जो कितना आ गया माइनस का d by two x cap, फिर क्या आ जाएगा प्लस आ जाएगा, फिर क्यू टू, क्यू टू की वैल्यू कितनी है यहाँ पर प्लस क्यू है, और इसका जो पोजीशन वेक्टर है यहाँ से कितना है, दिस इज प्लस का d by two x cap, कितना है ये d by two x cap है। देखो माइनस माइनस क्या हो जाएगा यहाँ पर प्लस हो जाएगा, तो दिस इज प्लस का क्यू डी बाई कितना आ गया टू, और इंटू कितना आ गया एक्स कैप, फिर प्लस का this is Q D by two और ये कितना आ गया एक्स कैप आ गया, and this is equal to Q D into कितना आ जाएगा ये एक्स कैप आ जाएगा। तो this is my dipole moment, ये क्या निकल गया मेरा Dipole moment निकल गया, and which is equal to Q D x cap. कितना निकल गया dipole moment, Q D x cap. अगर आपको थोड़ा बहुत याद है तो क्लास ट्वेल्थ में आपने इस डी को कितना लिखा था, टू एल लिखा था, और एक फॉर्मूला पढ़ा था आपने क्या, dipole moment P equal to कुछ ऐसा पढ़ा था, क्यू इंटू टू एल पढ़ा था और इंटू एक्स कैप यानी डायरेक्शन।
कुछ ऐसा पढ़ा था नहीं पढ़ा था, इंटू एक्स कैप पढ़ा था नहीं पढ़ा था, आंसर हाँ जी पढ़ा था। तो यही तो था वो, यहीं से तो निकलता है, इस तो निकला। तो कितना आ गया देखो, two in two D into कितना निकल के आया, एक्स कैप निकल के आया। डायरेक्शन कहाँ क्यों निकल के आया इसकी, एक्स कैप डायरेक्शन निकल के आई, यानी minus charge to plus charge निकल के आई, ठीक है। तो हमने ये पढ़ा था, यहाँ रटा था कि डायपोल की जो डायरेक्शन होती है, dipole moment की डायरेक्शन होती है, वो हमेशा कहाँ से कहाँ की ओर होती है, माइनस चार्ज से प्लस चार्ज की ओर होती है। तो यहाँ पर दे-, देखने को मिला हमको कि डायरेक्शन कहाँ से कहाँ की ओर है, माइनस चार्ज से प्लस चार्ज की ओर है। क्यों, किस डायरेक्शन में है, एक्स कैप डायरेक्शन में है, ठीक है। क्लियर होगी इतनी बात, ओके ना। अब इसके कारण क्या निकाल दो, dipole term निकाल दो। तो dipole term निकालने का मतलब क्या हुआ, dipole moment निकालना हुआ, सॉरी पोटेंशियल टू डायपोल निकालना हुआ। तो पोटेंशियल टू डायपोल, तो वी डायपोल कितना होता है मेरे पास, this is equal to one over four pi epsilon naught, four pi epsilon naught one by R square into R cap dot P vector, ऐसा होता है। अब देखो कहां पर निकालना है हमको, one comma zero comma zero पर निकालना है, यानी यहां कहीं होगा वो point, this point is sorry one A comma zero comma zero, not one, कितना है A comma zero comma zero होगा, यानी कहीं यहां पर होगा। अगर इस डायरेक्शन में आर कैप लिखूं तो आर कैप की जो कितना लिख सकता हूं मैं, एक्स कैप लिख सकता हूं। तो यहां पर मेरे पास V dipole is equal to कितना आ जाएगा, देखो one over four pi epsilon naught and this is one by R square, R square जो कितना आ जाएगा मेरे पास, ए स्क्वायर आ जाएगा, दिस इज एक्स कैप, फिर डॉट कितना आ जाएगा देखो ये क्यू डी इंटू कितना आ गया, एक्स कैप आ गया, और फिर यहाँ पर मेरे पास V dipole is equal to कितना आ गया, one over four pi epsilon naught, X cap X cap one हो गया, तो this is Q D upon कितना आया, ए स्क्वायर आया, कितना आया, Q D upon A square. ये तो निकाला था हमने कि potential due to dipole in equatorial direction कितना होता है, सॉरी इन एक्सियल डायरेक्शन कितना होता है, इतना होता है। अगर मैं बोलूं इन इक्वेटोरियल डायरेक्शन यानी अलोंग एक्स एक्सिस कितना होगा, जीरो होगा, क्योंकि जब हम along sorry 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 along Y axis कितना होगा, जीरो होगा, वही तो क्या होती है, इक्वेटोरियल डायरेक्शन होती है। अब ऐसा क्यों होगा, इक्वेटोरियल बोलते क्या बोलते हैं, जो भी बोलते हैं, मतलब परपेंडिकुलर टू द डायपोल कितना होगा, जीरो होगा। क्यों, क्योंकि यहां पर क्या आएगा, वाई कैप आएगा, और Y cap dot X cap कितना होता है, जीरो होता है, तो अपने आप आंसर कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। क्लियर है इतनी बात, ओके। देखो <clears throat> अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये हो गया ना, इसे मिटा दूं, ठीक। देखो <coughs> सॉरी यार, अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर टू देखो, क्वेश्चन नंबर टू देखो। अभी यहां पर कुछ ऐसा है मेरे पास कि एक एक्स वाई कोऑर्डिनेट है, this is X axis and this one is Y axis, this is origin. एक चार्ज यहाँ रखा हुआ है, एक चार्ज यहाँ है, एक चार्ज यहाँ है और एक चार्ज कहीं यहाँ है, और इसकी वैल्यू कितनी है, थ्री क्यू है। griffith का क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ थ्री क्यू है, और यहाँ कितना है क्यू है, यहाँ कितना है माइनस का टू क्यू है, और यहाँ कितना है माइनस का टू क्यू है। और यही चार चीज़ आपको क्या करनी है, फाइंड करनी है। यही चार चीज़ क्या करनी है, फाइंड करनी है। और अभी यहाँ पर थोड़ा सा चेंज कर दो, ये यहाँ पर क्या लिख लो, वन कॉमा ऐसे लिख दो, ठीक है। यहाँ पर फाइंड करनी है, कहाँ पर, one comma zero comma zero पर, और ये भी कहाँ पर, one comma zero comma zero पर। मुझे क्या करना है, dipole term और Monopole term फाइंड करना है, और dipole moment और Monopole moment भी क्या करना है, फाइंड करना है। सबसे पहले बात करते हैं किसकी, Monopole moment की। Monopole moment करने का मतलब इस पूरे सिस्टम का नेट चार्ज। उससे पहले इस सेपरेशन देख लो, ये सब सेम है, सब सारी की वैल्यू कितनी है, ए है। This is A, this is A, this is A and this is also A, यानी सब कितने हैं, ए ए ए है। <clears throat> अब देखो पहला Monopole moment यानी net charge Q, net charge Q कितना हो जाएगा, थ्री क्यू प्लस क्यू, फिर प्लस का माइनस का कितना आ जाएगा, टू क्यू आ जाएगा, फिर प्लस का माइनस का कितना आ जाएगा, ये टू क्यू आ जाएगा, आंसर कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। यानी Monopole moment कितना निकल के आ गया इसका, जीरो निकल के आ गया। अगर Monopole moment जीरो है, इसका मतलब जो dipole dipole term monopole term होगा, यानी पोटेंशियल ड्यू टू मोनोपोल होगा, वो भी कितना हो जाएगा हमारा, जीरो हो जाएगा। अगर मैं थर्ड की बात करूं तो दिस इज dipole moment, <clears throat> क्या dipole moment P, P vector equal to क्या होता है, देखो this is equal to summation summation I equal to one से लेकर चार है तो four, this is Q I into कितना आ जाएगा ये आर आई, <coughs> सॉरी यार <coughs> सॉरी यार, तो यहाँ मेरे पास जो पी वेक्टर आएगा वो कितना आएगा, देखो क्यू वन, इसको वन बोल दो तो क्यू वन की जो कितना आ गया ये माइनस का टू क्यू आ गया, and R I, R I करने का मतलब ये सेपरेशन यहाँ से यहाँ तक, तो यहाँ से यहाँ तक सेपरेशन कितना हो जाएगा, तो एक तो इसको डिस्टेंस कितनी है ए है, और किस डायरेक्शन में है, माइनस एक्स कैप डायरेक्शन में, तो कितना आ जाएगा ये माइनस का एक्स कैप आ जाएगा। फिर प्लस क्यू टू इसको बोल दो तो क्यू टू कितना है मेरे पास, देखो अगेन यहाँ पर माइनस का टू क्यू है, और इसका जो सेपरेशन है वो कितना है ए एक्स कैप है, यानी किस डायरेक्शन में है, प्लस डायरेक्शन में, तो कितना आ जाएगा ये ए एक्स कैप आ जाएगा। अब देखो फिर प्लस अगेन <clears throat> इसको क्यू थ्री बोल दो तो कितना है मेरे पास थ्री क्यू है, इसका सेपरेशन कितना हो जाएगा यहाँ से यहाँ तक, तो this will be equal to A Y cap, कितना आ जाएगा A into Y cap, separation कितना है A into Y cap, A into Y cap कहने का मतलब इन वाई कैप डायरेक्शन या फिर इन वाई डायरेक्शन। फिर प्लस कितना आ जाएगा ये, इसका देखो ये ये मेरे पास क्यू है और ए और इंटू कितना आ गया ये माइनस का वाई कैप आ गया, ठीक है। सॉल्व कर दो अब इसको, क्या दिक्कत है इसमें, देखो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ओके देखो ये माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया, ये प्लस क्या है ये माइनस क्या है, दोनों क्या हो जाएंगे कैंसिल हो जाएंगे, तो सिर्फ मेरे पास कौन सा बचेगा, ये बचेगा। तो यहाँ से मेरे पास P इक्वल टू कितना निकल के आ गया, दोनों माइनस हो जाएंगे और टू बचेगा यहाँ पर, this is two Q A और इंटू कितना आ गया ये वाई कैप आ गया। तो this is my dipole moment, ये क्या निकल गया मेरा dipole moment निकला। और dipole moment ओनली किस डायरेक्शन में है, वाई कैप डायरेक्शन में है, यानी यहाँ पर जो डायरेक्शन होगी dipole moment की वो किस डायरेक्शन में होगी, वाई कैप डायरेक्शन में होगी। और अगर मैं यहाँ पर इस पर्टिकुलर पॉइंट पर वन कॉमा जीरो कॉमा जीरो पर पोटेंशियल फाइंड करूं तो आंसर कितना आएगा, जीरो आएगा, क्योंकि मुझे कहीं यहाँ पर पोटेंशियल क्या करना है, फाइंड करना है। अगर मैं ये बोलूँ ये मेरा पॉइंट क्या है मेरे पास वन कॉमा जीरो कॉमा जीरो है, तो ये पॉइंट इस डायपोल के कैसे है, परपेंडिकुलर है, और हम सब जानते हैं perpendicular to any dipole potential कितना होता है, जीरो होता है। अगर मैं इन जनरल की बात करूं, कोई भी जनरल पॉइंट ले लूं, तो माना वो पॉइंट क्या है, आर है, तो यहां पर जो पोटेंशियल निकल के आएगा वो कितना निकल के आएगा, potential to dipole this is equal to one over four pi epsilon naught one by r square and this is r cap dot कितना आया, P आया। ठीक है, ये जनरल हो गया। अभी मैं यहाँ पर एक स्पेसिफिक डायरेक्शन की बात नहीं कर रहा हूँ, आर कैप कोई भी डायरेक्शन हो सकती है डिपेंडिंग अपॉन our question. ये क्वेश्चन तो मैंने यहाँ पर ये जो पॉइंट है इमेजिनरी दे दिया, ओके। वो अगर जनरल बात करेगा तो ऐसे बात करेगा। तो यहाँ पर मेरे पास V dipole is equal to कितना हो जाएगा, one over four pi epsilon naught into one by r square and this is r cap dot, इसकी जो कितना आ जाएगा मेरे पास टू ए और sorry two Q A, two Q A into कितना आ जाएगा, वाई कैप आ जाएगा। तो दिस इज our dipole या potential due to dipole. Okay, clear है इतनी बात, ठीक है। अगर इतना समझ में आया तो इसका मतलब आपको डिस्क्रीट चार्ज के कारण dipole moment क्या करना आ गया है, फाइंड करना आ गया है। अब बात करते हैं, एक क्वेश्चन करते हैं किस पर, कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन पर। <clears throat> तो कुछ चीजें मिटानी पड़ेंगी मेरे को, ये मिटा दो इधर का, ये तो हो ही गया होगा ना। देखो क्वेश्चन नंबर थ्री लो, क्वेश्चन नंबर थ्री हमें क्या दिया है, एक इस तरीके से एक रिंग दी है इन एक्स वाई प्लेन, ये भी griffith का क्वेश्चन है। और this is this one is z axis, this one is y axis and this one is x axis, this is x y and z and this one is r vector, माना इसके सॉरी आर वेक्टर बोल रहा हूँ, इसकी रेडियस कितनी है, आर है, क्या है, रिंग है, ठीक है। <clears throat> रिंग है तो इसकी कुछ लाइन चार्ज डेंसिटी होगी। Let us say line charge density of ring is lambda and this lambda is equal to lambda naught. Okay, now हमें क्या करना है, सबसे पहले जो चार पॉइंट यहाँ पर दिए हैं, यानी पहले Monopole term फाइंड करना है, सॉरी Monopole moment फाइंड करना है, फिर Dipole moment फाइंड करना है। क्या फाइंड करना है, तो पहले चीज क्या फाइंड करनी है हमको यहाँ पर, Monopole moment क्या फाइंड करना है, Monopole moment, और दूसरा क्या फाइंड करना है, Dipole moment. Dipole moment क्या करना है, फाइंड करना है। देखो कैसे फाइंड करेंगे। <clears throat> सबसे पहले अगर हम Monopole moment की बात करें एंड टोटल चार्ज क्यू की बात कर रहे हैं, जो कंटिन्यूअस चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन के लिए टोटल चार्ज क्यू क्या होता है मेरे पास, rho r prime vector into d tau prime होता है। अब देखो ये तो कब है जब हमको क्या दे रखा है, वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी दे रखी है, लेकिन अब अभी हमें क्या दे रखा है, लाइन चार्ज डेंसिटी दे रखी है। तो in case of line charge density ये फॉर्मूला कैसे मॉडिफाई हो जाएगा, कोई इस तरीके से मॉडिफाई हो जाएगा कि this is लैम्डा आ जाएगा यहाँ पर, कितना आ जाएगा, सिंपल लैम्डा आर प्राइम आ जाएगा और इंटू यहाँ पर कितना आ जाएगा, डी एल प्राइम आ जाएगा, ठीक है। इतना ही क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। अगर यहाँ पर मैं एक डिस्क देता तो डिस्क के केस में क्या आता, सरफेस चार्ज डेंसिटी आती और यहाँ पर क्या आता, सिग्मा आर प्राइम वेक्टर और इंटू क्या आता, डी ए आ जाता है, या फिर डी ए प्राइम आ जाता है। डी ए प्राइम का मतलब एरिया एलिमेंट और यहाँ पर डी एल प्राइम का मतलब इनफाइनाइटेसिमल डिस्प्लेस एलिमेंट, या बोल सकते हैं इनफाइनाइटेसिमल डिस्प्लेसमेंट बोल सकते हैं। ओके, क्लियर है बात। तो इतना छोटा सा क्या हो जाएगा, मॉडिफिकेशन हो जाएगा। ये तो समझ में आपको आ ही रहा होगा कि मॉडिफिकेशन क्यों किया, क्योंकि हमारे पास जो चार्ज डेंसिटी है वो कैसी चार्ज डेंसिटी है, लाइन चार्ज डेंसिटी है। क्लियर है बात। ओके, अब देखो सिंपल चीज है, तो this Q is equal to lambda, इसकी जो कितना है मेरे पास लैम्डा नॉट है जो कि कांस्टेंट है, और इंटू कितना आ जाएगा ये डी एल प्राइम आ जाएगा। तो यहाँ से मेरे पास लैम्डा नॉट बाहर आ गया, अंदर कितना आ गया मेरे पास डी एल प्राइम आ गया। डी एल प्राइम का मतलब क्या हुआ, ये पूरी लेंथ इस वायर की छोटी सी लेंथ क्या हुई, ये मेरे पास कितना आया डी एल प्राइम, और इस सबको ऐड करते हैं, इन सबका इंटीग्रेशन किया तो कितना आ जाएगा इस पूरे का सरकमफ्रेंस, जो कितना आ जाएगा मेरे पास क्यू इंटू लैम्डा इंटू कितना आ जाएगा ये टू पाई आर आ जाएगा। तो this is my monopole moment. तो ये, ये कितने, क्या निकला मेरा Monopole moment निकला, या फिर total charge of this wire निकल के आ गया, दिस सर्कुलर वायर निकल के आ गया, ठीक। अब बात करते हैं किसकी, Dipole moment की। हिंट डालो, अगले नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो क्या है, इसमें Dipole moment है, वो क्या है हमारे पास, Dipole moment. ओके, देखो Dipole moment कैसे फाइंड करते हैं, सबसे पहले बात करते हैं किसी फॉर्मूला की। फॉर्मूला हमको याद होना चाहिए। Dipole moment P equal to क्या होता है मेरे पास, this is integration R prime vector होता है और इंटू कितना आता है मेरे पास रो प्राइम वेक्टर और इंटू कितना आता है डी टाउ प्राइम आता है। अगेन यहाँ पर जो मेरे पास चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है वो कैसा है, लाइन चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है, तो यहाँ पर थोड़ा सा माइनर सा चेंज हो जाएगा। वो चेंज क्या आ जाएगा मेरे पास, देखो this P vector is equal to कितना आ गया मेरे पास ये रो प्राइम वेक्टर, ये कितना आ जाएगा यहाँ पर लैम्डा प्राइम आ जाएगा इसकी जगह, और इंटू कितना आ जाएगा ये डी एल प्राइम आ जाएगा, कितना आ जाएगा डी एल प्राइम। उसी तरीके से अगर मैं यहाँ पर क्या ले लूँ, डिस्क ले लूँ, या बोल सकते हैं जिसमें सरफेस चार्ज डेंसिटी अगर मेरे को दी हो, तब यहाँ पर सिंपल कितना आ जाएगा R prime vector into sigma R prime और इंटू कितना आ जाएगा यहाँ पर डी ए प्राइम आ जाएगा, ठीक है। इतना सा चेंज आएगा, ज्यादा कोई चेंज यहाँ पर आने वाला है नहीं। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट स्टेप आएगा, बड़े ध्यान से इसको देखना, और यही क्वेश्चन क्या होते हैं हमारे इंपॉर्टेंट होते हैं। देखो हम्म, अब मुझे क्या चाहिए, आर प्राइम वेक्टर चाहिए। आर प्राइम वेक्टर क्या होता है, ओरिजिन से इस डी एल प्राइम की डिस्टेंस, तो this thing is D L prime, ये चीज क्या है मेरे पास, this one is D L prime है। तो जो आर प्राइम है वो क्या है, ये है। और अगर मैं इसको सिलेंडर कोऑर्डिनेट सिस्टम में बात करूं, जो मेरा आर प्राइम वेक्टर निकल के आएगा वो किसके बराबर निकल के आएगा, एस एस वेक्टर के बराबर निकल के आएगा। जो आर प्राइम वेक्टर है in cylinder coordinate system which is equal to एस वेक्टर है या नहीं है? आंसर है हाँ जी है। और ये एंगल कितना होता है मेरे पास, फाई होता है। अगर मैं ये बोलूं, मैंने यहाँ पर इनफाइनाइट डिस्प्लेसमेंट कितना है, डी एल प्राइम है, तो ये एंगल कितना होगा, डी फाई होगा, this angle is D phi. तो यहाँ पर डी एल प्राइम कितना निकल के आ जाएगा, एस डी फाई हो जाएगा। ये तो बहुत बार कर रखा है हमने। तो जो डी एल प्राइम होगा वो कितना होगा, एस डी फाई होगा। और जो यहाँ पर मेरे पास आर प्राइम होगा वो किसके बराबर होगा, मेरे पास एस वेक्टर के बराबर होगा। इसको यही बोल सकता हूँ, ये डिस्टेंस कितनी है यहाँ से यहाँ तक, आर के बराबर है, तो इसको हम आर वेक्टर ही बोल सकता हूँ। और इस आर वेक्टर है, ध्यान देना बात को, ये क्या है मेरे पास, आर प्राइम वेक्टर है, इसलिए यहाँ पर क्या आया, आर वेक्टर आया। और आर वेक्टर को ये भी लिख सकता हूँ, आर इंटू एस कैप भी लिख सकता हूँ, बिकॉज डायरेक्शन क्या है उसकी, एस कैप डायरेक्शन है, और ये क्या है, इसका मैग्नीट्यूड है, तो इसको ऐसे भी लिखा जाता है। अब इन सबको उठा कहाँ पुट कर दो, इसमें पुट कर दो। तो यहाँ से मेरे पास मोमेंटम, सॉरी <laughs> मोमेंटम बोल रहा हूँ, moment, dipole moment P equal to कितना आ गया, this is integration R S prime, और ये तो मेरे पास कांस्टेंट है जिसकी वैल्यू लैम्डा नॉट है, इंटू डी एल प्राइम के जो कितना आ गया मेरे पास, देखो अगेन ये एस है तो एस के तो मैं आर लिख सकता हूँ, इसको मैं ये भी लिख सकता हूँ, ठीक है, R D phi, because S equal to कितना है मेरे पास, आर के बराबर है, तो this is R into D phi. देखो आर स्क्वायर बाहर आ जाएगा इधर से, तो P vector is equal to this is R square और into lambda naught integration this is S cap और इंटू कितना आया, डी फाई आया। अब यहाँ पर जो स्टेप है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वो इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि यहाँ पर क्या आ गया है, एस प्राइम आ गया है। अब इस एस प्राइम को मैं इंटीग्रेशन से बाहर नहीं ले सकता, तो इसका मतलब मुझे इस एस प्राइम को आर आई जे के के टर्म में लिखना पड़ेगा। और कैसे लिखते हैं आपको क्या पता होना चाहिए, जो मैट्रिक्स हमने पढ़ी थी वेक्टर एनालिसिस में वो क्या होनी चाहिए, पता होनी चाहिए। वो क्या थी मैट्रिक्स, कुछ ऐसी थी, अगर मैं थोड़ा बहुत याद कर पा रहा हूँ तो कुछ ऐसा था मेरे पास, this is S cap phi cap और यहाँ क्या था, जेड कैप था, और दिस इज इक्वल टू यहाँ क्या था मेरे पास इस तरीके से कुछ कॉस फाई था, फिर यहाँ कितना था मेरा साइन फाई था, और फिर यहाँ पर वन था, एस फाई कॉस फाई, फिर आई थिंक यहाँ पर वन था ना, जीरो था मेरे ख्याल से, जीरो था, हम्म जीरो था शायद, जीरो था, ठीक है। फिर इसका इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन करो, कितना आता है, माइनस का साइन फाई, और फिर इंटू कितना था कॉस फाई, और फिर कितना था जीरो, फिर यहाँ पर वन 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 ऐसा कुछ था। फिर यहाँ कितना था आई कैप जे कैप और इंटू के कैप, ये था कुछ, ओके। अब देखो यहाँ से मैं सिंपल सा एस प्राइम निकाल सकता हूँ, सॉरी एस कैप निकाल सकता हूँ। तो एस कैप इक्वल टू कितना आ गया मेरे पास, this is cos phi into I cap, फिर प्लस साइन फाई इंटू कितना आ गया, जे कैप आ गया। तो this is our S prime. ये क्या निकल गया मेरा, एस प्राइम निकल के, एस कैप निकल के आया। तो इस एस कैप को उठा कहाँ पुट कर दो, इधर पुट कर दो। तो यहाँ से मेरे पास P vector is equal to कितना आ गया, R square into lambda naught and this is equal to cos phi into कितना आ गया, आई कैप, फिर प्लस का साइन फाई इंटू कितना आया, जे कैप आया, इंटू कितना आ जाएगा ये डी फाई आ जाएगा। लिमिट, लिमिट किसकी आएगी, फाई की लिमिट आएगी, वो कहाँ से कहाँ होगी, जैसे जीरो से टू पाई, सिंपल सी बात है, लिमिट तुमको पता है, जीरो से कहाँ आ जाएगी, टू पाई आ जाएगी, जीरो से कहाँ आएगी, टू पाई आएगी। तो P vector is equal to कितना आ गया देखो ये R square into lambda naught. अब यहाँ पर कॉस फाई का इंटीग्रेशन क्या होता है, साइन फाई, कॉस फाई का इंटीग्रेशन साइन फाई और लिमिट जीरो से टू पाई। अभी आई कैप है, I cap, I cap treated as constant, I cap J cap K cap as a constant treat होते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास कितना आ जाएगा, ये आई कैप बाहर आ जाएगा इंटीग्रेशन से, फिर प्लस साइन का कितना होता है, माइनस का कॉस फाई, माइनस का कॉस फाई और दिस इज जीरो से टू पाई और ये कितना आ जाएगा मेरा जे कैप आ जाएगा। देखो ये कितना हो जाएगा आंसर जीरो, और ये भी कितना हो जाएगा जीरो, लिमिट पुट करो कितना आएगा आंसर जीरो आएगा। तो ये जीरो हो गया, तो यहाँ पर dipole moment कितना आ गया मेरा जीरो आ गया। यानी एक रिंग जिसका चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन कैसा है, कांस्टेंट है, तो उस रिंग के लिए जो मेरे पास dipole moment होता है कितना होता है, जीरो होता है। लेकिन Monopole moment जीरो नहीं होता है, जो किसके बराबर होता है मेरे पास, कहां निकाला, इधर निकाला, lambda naught two pi R के बराबर होता है। तो ये क्या था, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अब ऐसे ही कुछ क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं, आपको क्या करना है, उनको होमवर्क में करना है, ठीक। अब इसी में देखो, इसी क्वेश्चन में आपका जो चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन है वो चेंज हो सकता है। इसी क्वेश्चन में सेम क्वेश्चन है। अभी यहाँ पर क्या है, लैम्डा नॉट था ना, lambda equal to lambda naught था। पहला क्वेश्चन का पढ़ा हमने, lambda equal to lambda naught. दूसरा क्वेश्चन इसी में लिखना कि लैम्डा इक्वल टू क्या है मेरे पास, lambda naught into sine phi है। और तीसरा क्वेश्चन यहाँ पर क्या हो जाएगा, lambda equal to lambda naught into कितना हो जाएगा, कॉस फाई हो जाएगा, ठीक है। उसी तरीके से एक डिस्क ले लेना, क्या लेना, एक डिस्क लेना, ये भी griffith का क्वेश्चन है, ठीक है। This is X axis, this is Y axis and this one is Z axis. एक इस तरीके से क्या ले ली हमने, डिस्क ले ली। अगेन इस डिस्क की रेडियस कितनी है, आर है, इसकी रेडियस कितनी है, आर, इसकी रेडियस बोल दिया हमने, और सिग्मा इसकी चार्ज डेंसिटी बोल दी। पहले केस में क्या लेना, सिग्मा इक्वल टू कितना लेना, सिग्मा नॉट लेना, यानी कांस्टेंट लेना। दूसरे केस में sigma equal to sigma naught into cos theta लेना। और तीसरे केस में क्या लेना, sigma equal to cos theta, यहाँ पे कॉस फाई, कॉस फाई लेना, क्या लोगे, cos phi. Sigma equal to sigma naught into कितना आ जाएगा, साइन फाई। तो तीन क्वेश्चन ये हो गए, तीन क्वेश्चन ये हो गए, छह क्वेश्चन हो गए। और लो देखो कैसे, मान ला मेरे पास ये क्या है, एक स्फीयर है, ठीक है, इस तरीके से, this is X, this is Y and this is Z. इसके अंदर इस तरीके से क्या है, चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है, ठीक है, इसके पूरे वॉल्यूम में इस तरीके से क्या है, चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है। माना कि चार्ज डेंसिटी कितनी है, रो है। अब पहले केस में रो इक्वल टू कितना, रो नॉट लेना, रो नॉट लेना, यानी कांस्टेंट चार्ज डेंसिटी लेना। अगले केस में rho equal to K R लेना। थर्ड केस में rho equal to K by R square लेना। तीन क्वेश्चन ये हो गए, एक दो तीन क्वेश्चन। तीनों के लिए आपको क्या करना है, Monopole moment और dipole moment क्या करना है, फाइंड करना है। ओके, एक और क्वेश्चन लो, थोड़ा सा यहाँ पर एक हटके क्वेश्चन लो। अभी मेरे पास एक हेमिस्फीयर है, यानी एक उल्टा बाउल यूं करके, ठीक है, और इसके सरफेस में क्या है, इस तरीके से चार्ज डिस्ट्रीब्यूटेड है। ओके, यूं करके कुछ, Okay, this is X axis, this one is Y axis and this one is Z axis. इसका चार्ज डेंसिटी है वो कितनी है, sigma equal to sigma naught है। दूसरे केस में sigma equal to, sigma equal to किसके साथ वेरी करेगा ये, थीटा और फाई किसके साथ भी कर सकता है, थीटा के साथ ले लो, sigma equal to K sine theta ले लो, क्या ले लो, sigma equal to K sine. दो क्वेश्चन ये हो गए, कितने क्वेश्चन हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस क्वेश्चन आपके लिए क्या है, ये होमवर्क में है, आप इनको क्या करना, सॉल्व करना, ठीक है। और अगर कोई भी क्वेश्चन में से नहीं आ रहा है, मुझे क्या करो, फटाफट क्या करो, व्हाट्सएप करो, क्योंकि ये क्वेश्चन क्या होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। मैं अगेन कह रहा हूँ, इस टाइप के क्वेश्चन आपके नेट में, जैम में, GATE में क्या करे जाते हैं, पूछे जाते हैं, और ये क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, जो मल्टीपल एक्सपेंशन, एक्सपेंशन से जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो यहीं से पूछा जाता है। क्लियर है बात? ओके ना, अब नेक्स्ट लेक्चर में क्या करेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में हमारे पास कुछ और सब टॉपिक है। यहाँ पर एक होता है हमारे पास टॉपिक आता है कि रियल डायपोल और फिजिकल डायपोल में क्या अंतर होता है, या फिर ये दोनों क्या होते हैं। कभी-कभी दो नंबर का क्वेश्चन आ जाता है आपका यूनिवर्सिटी के एग्जाम में। और फिर उसके बाद एक क्वेश्चन कुछ ऐसा आता है कि डायपोल के लिए इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा, यानी electric field due to dipole. Okay, उसका भी एक जनरल फॉर्म देखेंगे, वहां पर दो फॉर्मूले हम देखेंगे जो क्या होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। फिर एक और चीज़ होती है यहाँ पर कि dipole in presence of external electric field, वो भी देखेंगे हम कि डायपोल को थीटा एंगल घुमाने में हमें कितना वर्क करना पड़ेगा, यहाँ पे एनर्जी स्टोर्ड इन डायपोल कुछ ऐसे करके हम फाइंड करेंगे, ठीक है। ओके, लेकिन आज के लिए क्या है, इतना बहुत है। ये क्या है हमारा आगे का प्लान है जो मैंने आपको बता दिया है, ठीक। एक बार इसको आप देख लेना किताब में कि किस तरीके से दिया हुआ है, फिर वीडियो देखना। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, बाय बाय।